भारतिय बायू सेना विश्व की सबसे बड़ी बायू सेना में से एक है लगातार बदलती तकनीक और भूराजनितिक परिस्थितियों के बीच देश की रक्षा से जुड़ी विवस्थाओं को सदैव सशक्त बनाना और हर परिस्थिती से निपटने के लिए रणनीत क्षमताओं का पिस्तार करना आवश्चक है पिछले आठ सालों में माननिय व्रधान मंतरी शुड़ी नरींद्र मोदी जी के यशस्वी नित्रत्व में देश की रक्षा क्षमता, रक्षा प्रणाली और रक्षा उत्पादन में हुआ है अभूपूर्व विस्तार माभारती की सीमाओं की श्रेश्टितम सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हमारी सेनाओं को और अधिक सक्षम और अधिक प्रबल बनाने के लक्ष के साथ माननिय अप्रधानमंत्री जी के मार्क डर्शन में तीनों सेनाओं के क्षमता विस्तार पर विशेश जोर दिया गया है सामरिक शमता वस्तार की दिशा में एक एहन पहल के रूप में गुजराद के बनास काठा में माननिय अप्रधानमंत्री जी द्वारा नए और आधोनिक ये एर बेस देश की बायू सीमाओं की सुरक्षा को मजबूती देने के लिए रणनीतिक रूप से महतपून है 4519 एकड क्षेतर में बनने वाला डीसा एर फील्ड अंतर राष्ट्रिय सीमा से किवल 130 किलोमेटर की दूरी पर स्थे थे इसके निर्मान से गुजराद के आसपास के क्षेतर में एर बेसिस के बीच 355 किलोमेटर की दूरी कम हो जाएगी जिससे हमारे लडाकू विमानों की ऑपरेटिंग रेंज में बढ़ोतरी होगी और लडाई के वक्त रिस्पॉन्स टाइम में कम ही आएगी इसके बन जाने से देश की पश्चिमी सीमा पर एक साथ लैंड और सी आपरेशन करना संभव होगा साथ ही आमदबाद बढ़ोद्रा जैसे महतपून आर्थिक केंद्रों को मजबूत एर डिफेंस मिलेगा इस एर बेस से उडान योजना के तहत उत्तर गुजरात की एर कनेक्टिविटी में बढ़ोतरी होगी डीसा से पूरे क्षेत्र के लिए संभावनाओं के द्वार खुलेंगे कच्छ में आर्थिक तरक्की के नए मौके बनेंगे स्थानिय लोगों के लिए रोजगार के अवसर बनेंगे इस बेस के निर्मान के प्रथम चरण में हवाई पट्टी, सडक, समांतर टैक्सी ट्राक्स और एरक्राफ्ट रखने की जगह का निर्मान होगा इस एर बेस को फास्ट ट्राक मोड में 21 महीने में तयार किया जाएगा डीसा एर बेस देश के डिफेंस को मजबूती और गुजरात के डिवलप्मेंट को नई गती देने की दिशा में एक नया अध्याय है